हाय एवरीवन, आज मैंने बनाया है रागी का डोसा Nachnyache polle। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही healthy रेसिपी और बहुत soft और स्पॉन्जी बनती है। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे भी इसे बहुत ही खुशी से खाएंगे, बहुत ही अच्छी लगती है। तो शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो कप चावल, ये रेशन का चावल है। साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप रागी नाशने, इसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। आधा चम्मच मेथी के दाने डाल देने हैं, इसे रख देंगे साइड में। और दूसरे बोल में मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन चौथाई कप उड़द दाल। और अब हमें इसे अच्छे से धो के लेना है करीबन तीन से चार बार। और इसके बाद हमें इसमें पानी डाल देना है और भिगोने के लिए रख देना है करीबन आठ से दस घंटे। तो करीबन मैंने सुबह में नौ बजे इसे भिगोने के लिए रख दिया है और अभी करीबन दस घंटे हो गए हैं। तो ये जो उड़द दाल है और रागी है ये अच्छे से फूल गए हैं और अब हमें इसमें से पानी निकाल देना है पूरी तरह से। तो पहले मैं अभी उड़द दाल को पीस के लेने वाली हूँ। तो उड़द दाल हमें डाल देना है मिक्सर जार में। और यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप पोहे को अच्छे से धो के दस मिनट मैंने भिगोने के लिए रख दिए थे, तो वो भी इसमें डाल देना है। और इसमें पानी डाल के इसे हमें बहुत बारीक स्मूथ पेस्ट बना लेना है इस तरह से। और अभी जो रागी है तो उसे भी हमें पीस के लेना है, तो थोड़ा-थोड़ा करके इसे पीस लेंगे ताकि जो रागी है वो बहुत अच्छे से बारीक उसका पेस्ट बन जाए। और आप लोग चाहो तो इस तरह से वेट ग्राइंडर में भी इसे पीस के ले सकते हो। वेट ग्राइंडर में पीसने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन बहुत बारीक पीस के तैयार हो जाता है पेस्ट। और, अ, अब हमें सब कुछ एक साथ अच्छे से मिला लेना है। तो करीबन दो मिनट तक हमें इसे अच्छे से इस तरह से स्टर करके लेना है। और कंसिस्टेंसी देखेगा तो इस तरह से फ्लोइंग थिक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और ये जो डोसा का बैटर है यह भी तैयार है। तो साइड में जो भी बैटर लगा हुआ है इस पतीले को, तो उसे हमें इस तरह से क्लियर करके लेना है। और अब हमें इसे ढक के, अ, गरम जगह पे रख देना है अच्छे से फर्मेंट होने के लिए, फूलने के लिए करीबन, अ, दस से बारह घंटे तक या फिर पूरी रात भर।
अगले दिन सुबह में ये देखिएगा, ये जो डोसा का बैटर है, ये बहुत अच्छे से फूल गया है। इसे अभी करीबन बारह घंटे हो गए हैं। ठंड में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है फर्मेंट होने के लिए। और अब हमें इसमें डाल देना है स्वाद अनुसार नमक। हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी है वो आप लोग अपने ज़रूरत के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ले रही हूँ। आप लोग चाहो तो spongy dosa बना सकते हो, पानी स्किप कर लीजिएगा। थोड़ा पतला डोसा बनाना है तो आप लोग पतला डोसा भी इससे बना सकते हो। और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मेरा अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो तवा जो है वो मैंने मीडियम फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दिया था और ये जो डोसा का बैटर है इसे हमें एक बार मिक्स कर लेना है। तवे को लगा लेना है हमें हल्का सा तेल या फिर घी और ये बैटर को हमें इसमें डाल देना है और इसे हल्के हाथों से स्प्रेड कर लेंगे और इसे अभी बबल्स आने देना है। जैसे ही इसमें बबल्स आना स्टार्ट हो जाएगा, हमें इसे ढक के पकाना है करीबन 30 सेकेंड तक, आधे मिनट तक। फिर इसे ढक्कन हटा के चेक कर लेना है। ये जो ऊपर का सरफेस है देखो अच्छे से पक गया है। तो अब हमें इसे पलट के भी पकाना है करीबन आधा मिनट। और ये देखिएगा, ये जो रागी का डोसा है ये अभी बन के तैयार है। इसी तरह से हमें बाकी का भी डोसा बना के लेना है। और एक बार अगर आप लोगों ने इस डोसे को बना लिया तो आप लोग प्लेन डोसा भूल ही जाओगे, क्योंकि ये जो रागी का डोसा है बहुत ही परफेक्ट बनती है, बहुत soft बनती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत healthy रेसिपी है ये। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे गारंटी है कि आप लोग सिर्फ ट्राई नहीं, आप लोग इसे बार बार बनाना चाहोगे और प्लस आप लोग अपने दोस्त और फैमिली मेम्बर्स के साथ में भी ये रेसिपी को ज़रूर शेयर करोगे। और बच्चे तो इसे मांग मांग कर खाएंगे, बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप लोग इसे सर्व कीजिएगा चटनी के साथ में या फिर सांभर के साथ में, बहुत ही टेस्टी लगती है। और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरा ये वीडियो और रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए take care and bye bye.